Instagram बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो right और बनना चाहते हो Instagram पे सबसे अलग सबसे यूनिक और Instagram किंग बनना चाहते हो लेकिन वीडियो बहुत अमेजिग होने वाला है तो अब भी वीडियो को like कर देना और चैनल को subscribe कर देना क्योंकि आपका भाई योस आपके लिए बनाता ही रहता है तो बिना किसी तेरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो पहली ट्रिक है Instagram के likes को ले करके, अभी Instagram ने एक नया update रूल आउट कर दिया है पिछले 2-3 महीने से, उसमें क्या होता है Instagram पे likes नहीं दिखते हैं, likes को hidden कर दिया है, तो जितने भी लोगों ने likes किया उसको summarize करके सिर्फ दिखाये जाता है कि thousands of people liked your photo या others liked your photo या अगर को लोगों ने आपकी photo देखी और उसे like करा है, तो बहुत simple trick है, सबसे पहले आप लोगों को photo को open करना है, photo को open करने के बाद 3 dot पे click करना है, जो top right corner पर होता है, उसे click करने के बाद यहां पे आप लोगों को photo को URL copy करना है, उसके बाद आपको Google Chrome में जाना है, या किसी भी web browser मे चला जाएगे, उसमें जाने के बाद आपको वो URL paste करना है, simple as that, जैसे अब URL paste करेंगे, उसके बाद आपका Instagram Google Chrome में खुल जाएगा, और वहां पे display हो रहा होगा, आपके number of likes, जैसे देख सकते हो, मेरी app में नहीं होता है, लेकिन Google Chrome में होता है, by the way मुझे पता ना, किस किस क जी हाँ, WhatsApp, Snapchat, इन सब की तरह आप Instagram पे भी status लगा सकते हैं, लेकिन Instagram पे status लगाना बहुत लोगों को पता नहीं है कि करना कैसे है, tension मतलब मैं बताने वाला हूँ, तो basically आप लोगों को एक application डाउनलोड करनी है, threads for Instagram, ये application आप डाउनलोड कर लीजिए, अब ये application बहुत कमाल ये, क्योंकि जब ये application आप use करते हैं, तो बहुत जादा multiple tasks easy हो जाते हैं, पहले चीज़ तो आप किसी को भी photos क्लिक करके direct उसे send कर सकते हैं, बिना Instagram के message वाले section में जाए, फिर उस बंदे की profile पे tap कीजिए, ये सब नहीं करना पड़ेगा, direct किसी को भी आप photos send करते हैं, अब एक चीज़ है या पर ये status आप एक घंटा, छे में घंटा या फिर एक दिन के लिए लगा सकते हैं, या फिर change कर सकते हैं, बीच पीच में, तो जिससे भी आप messaging पर बात कर रहे होंगे, Instagram messenger पर उन लोगों को आपका status दिखेगा आपके नाम के नीचे, जो और लोग भी पू उन लोगों के लिए जो Instagram पे random photos upload करते रहते हैं, लेकिन जब वापस अपनी Instagram profile पे जा करके देखते हैं, तो उनकी profile उतनी attractive नहीं लगती है, क्योंकि उन्होंने एक ही same color palette की photos upload कर दी होती हैं, तो फीड में देखने में मजा नहीं आता, क्योंकि जब आप Instagram feed देखते हैं, तो देखने वाली है, आपकी Instagram feed कैसे दिखने वाली है, तो उसे साब से आप photos upload कर सकते हैं, उस साब से आप photos plan कर सकते हैं, ताकि आपका profile का जो color palette है वो भी maintain रहे, और आपकी profile बहुत unique और amazing लगे, तो grid maintain करना बहुत अच्छा लगता, एक design सा बन जाता Instagram profile पे, try करो, उससे followers वग load करो, तो कमाली हो जाएगा, यह जो application है, इसका नाम है hype text, android के लिए legend नाम से आती है, अब ये video application क्या करती है, basically आप इसमें कोई भी video edit कर सकते हैं, और उसमे animated text लगा सकते हैं, अब story में तो आप लोग को पता है, आप जो text लगाते हैं Instagram के थूँ, वो animated नहीं होते हैं, चलके आ रहा होगा, तो काफी cool लगता है, तो वो सब आप editing कर सकते हैं, सिर्फ एक one click में और Instagram पे directly upload कर सकते हैं, hype text की मदद से iPhone पे, और legend की मदद से Android पे, essential links नीचे हैं, description में आप try कर सकते हैं, stories को next level पे ले के जा सकते हैं, अपने Instagram की, animated यार वैसी कमाल लगता है, दोस्तो Instagram पे एक बहुत बड़ी दिक्कत है, मुझे समझ नहीं आ रहा Instagram वाले इस problem को solve क्यों नहीं कर रहे हैं, Instagram पे आप किसी की भी profile पे जाओगे तो उसकी profile picture को आप बढ़ा करके देख ही नहीं सकते हो, मतलब अगर उसने story लगा रखी होगी तो उसकी story खुल जाएगी जब भी आ अगर कुछ नहीं लगा रखी होगी तो profile कामी नहीं करेगी, मतलब बड़ी नहीं होगी picture, बस आप tap करते रहे जाओ, कुछ नहीं होने वाला, तो अगर किसी की profile picture को आप बढ़ा करके देखना चाहती हो, तो बहुत simple trick है, कोई app डाउनलोड नहीं करनी, वैसे app से भी हो जात करना है, वहां से copy profile URL करना है, जैसी आप profile का URL copy कर लेंगे, अगेन आपको Google Chrome में जाना है, Google Chrome में जाने के बाद ये जो URL आपको paste करना है, सर्च मत करना अभी, रुख जाओ, आपको Instagram से पहले 0 लगाना है, मतलब www.instagram से website स्टार्ट होगी है, तो Instagram से पहले, I से पहले 0 लगान सकते हैं, screenshot ले सकते हैं, किसी को पता नहीं चलेगा, चाहो तो download भी कर सकते हैं, download का भी option आता है, तो ये problem भी मैंने आपकी solve कर दी, तो दोस्तों I hope आप सभी को video काफी कमाल की लगी होगी, बहुत कुछ amazing tricks के बारे में पता चलाओगा, जैसे status वाली हो गई, और big profile picture वाली हो झाली होगी है, जैसे लुह कर दोंटा प्रेई ओिता हैं, कि ग्रवाणायद है